ॐ मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे परमानन्दमाधवम्। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि। ॐ शांति। अध्याय सात, श्लोक नंबर ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस। इच्छा द्वेष समुत्थेन द्वंद्व मोहेन भारत सर्वभूतानि सम्मोहं सर्गे यान्ति परम तप। भगवान कहते हैं, क्योंकि हे भरतवंशी अर्जुन, संसार में इच्छा और द्वेष से उत्पन्न सुख दुखादि द्वंद्व रूप मोह से संपूर्ण प्राणी अत्यंत अज्ञता को प्राप्त हो रहे हैं। ऊपर के श्लोक में भगवान ने कहा था कि मैं सभी के भूत भविष्य और वर्तमान को मैं सभी भूतों का, मैं सभी भूतों का भूत भविष्य और वर्तमान जानता हूँ, परंतु मुझको कोई भी नहीं जानता, परंतु किंतु मुझको कोई भी नहीं जानता। और क्यों नहीं जानता? भगवान ने उसमें कहा श्रद्धा भक्त से रहित हैं, श्रद्धा भक्त से रहित हैं, इसलिए भगवान कहते मुझे कोई नहीं जानता। तो यहाँ फिर भगवान कह रहे हैं कि भगवान को न जानने का कारण क्या है, क्यों नहीं हम भगवान को जानते हैं? तो भगवान कहते हैं क्योंकि सबके अंदर इच्छा और द्वेष से उत्पन्न सुख दुखा द्वंद्व, संपूर्ण मोह और अत्यंत अज्ञानता को प्राप्त हो रहे हैं। तो भगवान को ना जानने का कारण कि भगवान सबको जानते हैं, लेकिन हम भगवान को सभी नहीं जानते हैं। अब क्यों नहीं जानते हैं? देखो, भगवान को जानना ज्ञान है और भगवान को ना जानना अज्ञान है। तो जब हम कहते अज्ञान में, अब अज्ञान क्या है? कि भगवान को ना जानना। अब जब भगवान को हम नहीं जानते हैं कि सुख का स्रोत कहाँ है, आनंद का स्रोत कहाँ है, जब हम सुख का स्रोत, आनंद का सुख, शांति का सुख बाहर बाहर समझ रहे हैं कि धन से सुख मिलेगा, पद से सुख मिलेगा, परिवार से सुख मिलेगा, प्रतिष्ठा से सुख मिलेगा, बाहर बाहर जब तक सुख का स्रोत हमें दिख रहा है, तो जब तक बाहर बाहर सुख का स्रोत है तो बाहर की तरफ हमारी दौड़ होगी। और जिस दिन ये समझ आ जाए कि सुख बाहर नहीं है, सुख हमारे भीतर, सुख धन में नहीं है, पद में नहीं है, प्रतिष्ठा में नहीं है, परिवार में नहीं है, वस्तु व्यक्तियों में नहीं है, सुख बाहर नहीं है, सुख हमारी मना स्थिति है, स्टेट ऑफ माइंड, सुख हमारी अंतर्वस्था है, तो बाहर की दौड़ रुक जाएगी। तो इस बात का ठीक से ज्ञान हो जाना। और संसार में सुख या परमात्मा में सुख, संसार से शांति मिलेगी या परमात्मा से शांति मिलेगी, संसार से तृप्ति मिलेगी या परमात्मा से तृप्ति मिलेगी, बाहर के जगत से तृप्ति मिलेगी या अंदर की यात्रा से तृप्ति मिलेगी। और जब व्यक्ति को अंतर की यात्रा से तृप्ति मिल जाती, अपनी आत्मचेतना से जुड़ जाता, अंतर के अंदर के परमात्मा से जुड़ जाता, तो बाहर से फिर उसका कोई विरोध नहीं होता, क्योंकि जो अंदर है अब वही वो बाहर भी देख रहा है। जो अंदर था उसी का वो बाहर है, अंदर अप्रगट था तो बाहर प्रगट हो गया, अंदर बीज रूप में था तो बाहर वृक्ष के रूप में दिखने लगा। तो जब तक हमारा ज्ञान क्या है, अब देखो ज्ञान है, अगर अज्ञान है कि सुख हमसे बाहर है तो इच्छा होगी, कामना होगी, राग द्वेष होंगे, ये चाहना, ये नहीं चाहना, इसमें सुख, इसमें दुख, ये उसमें ये मान, ये अपमान, ये लाभ, ये हानि, ये अपना, ये पराया, हम तोड़ेंगे, विभाजित करेंगे। कुछ की चाह होगी, कुछ की को इनकार करेंगे। राग और द्वेष होंगे। और फिर रही राग, सारे के सारे द्वंद्व, कि जितने राग द्वेष है, द्वंद्व हैं, वो सब राग द्वेष से पैदा हो जाते। सुख चाहिए, दुख नहीं चाहिए, मान चाहिए, अपमान नहीं चाहिए, लाभ चाहिए, हान नहीं चाहिए, सहयोग चाहिए चाहिए, वियोग नहीं चाहिए, जन्म चाहिए, मृत्यु नहीं चाहिए। तो दोनों सब द्वंद्व खड़े हो जाएँगे। एक चाहिए, एक नहीं चाहिए। एक के प्रति राग, एक के प्रति द्वेष, एक की मांग, दूसरे को इनकार। तो अब ये इच्छा और द्वेष खड़े कहाँ से हुए? अज्ञान से। आए कहाँ से? इनकी मूल स्रोत क्या है, जड़ क्या है? अज्ञान। अब वो एक्चुअली देखा जाए वास्तव में ये म्यूचुअल डिपेंडेंट है। अब संत ये कहते इच्छा द्वेष छोड़ो तो अंदर की यात्रा हो जाए। इच्छा और द्वेष से मुक्त हो तो अंदर की यात्रा, इच्छा और द्वेष तो ही तुम्हें बाहर खींच रहे। बाहर होने का कारण, बाहर का आकर्षण, बाहर का खिंचाव और अंदर जाने का अवरोध क्या है, रुकावट क्या है? इच्छा और द्वेष। अब वो तो ऐसे ही है जैसे बीज और वृक्ष। बीज में वृक्ष, पहले बीज या वृक्ष, बड़ी मुश्किल हो जाता निर्णय करना कि पहले अंडा या मुर्गी। अगर कोई कह दे अंडा तो कहेगा अंडा आया कैसे बिना मुर्गी के। अगर कोई कह दे मुर्गी तो आदमी कहेगा फिर मुर्गी कैसे आई बिना अंडा के। तो कहीं तो भगवान कहते हैं अज्ञान से इच्छा द्वेष पैदा होते, अज्ञान से इच्छा द्वेष पैदा हुए। तो रूट कारण जो बता रहे, स्रोत बता रहे, वो कहते हैं अज्ञान। और अज्ञान का अर्थ है निज स्वरूप का बोध ना होना, निज स्वरूप का बोध ना होना, अपने में निहित परमात्मा को न जानना, तो बाहर बाहर सुख का स्रोत समझना, तो बाहर की दौड़। अब भगवान कहते हैं बाहर की दौड़ भी इसीलिए है, अब बाहर की जब तक ये दौड़ रहेगी तो अंदर की यात्रा नहीं होगी। अब बाहर की दौड़ में व्यक्ति इतना सम्मोहित हो जाता, इतना खो जाता। आज किसी से पूछना, लोग क्या कि यही शिकायत करते, मेरे पास समय नहीं है। लोग कहते हैं मेरे पास समय नहीं, उनको किसी ध्यान के लिए, साधना के लिए, सत्संग के लिए, किसी के लिए ऐसा प्रेरणा दो तो वो कहेंगे मेरे पास समय नहीं है।
समय है लेकिन समझ नहीं है। समय तो हर किसी के पास होता है, लेकिन समझ का अभाव है। जिस दिन समझ, अब समझ क्या है, हमारी प्रायोरिटी क्या है? समय तो सभी के पास 24 घंटे होते। नानक के पास भी सोई 24 घंटे थे, बुद्ध महावीर के पास भी वही 24 घंटे थे, राम और कृष्ण के पास वही 24 घंटे थे, और कंस और रावण के पास भी वही 24 घंटे थे, नादिर शाह के पास भी वही 24 घंटे, हिटलर और मुसोलिनी के पास भी वही 24 घंटे थे। समय तो सबके पास है, लेकिन समझ क्या है, प्रायोरिटी क्या है, आप आदमी की प्राथमिकता क्या है, बाहर का संसार या अंदर का परमात्मा, बाहर के पदार्थ या अंदर का परमात्मा। हमारी समझ क्या है, हमारी मांग क्या है, हमारी प्राथमिकता क्या है। अगर व्यक्ति की प्राथमिकता संसार की है तो संसार में दौड़ेगा, भागेगा, ये संग्रह कर लो, ये संग्रह कर लो, ये पालो, ये पालो, संसार की दौड़ होगी। और अगर वही उसके पास की प्राथमिकता है अंतर जगत की, परमात्मा की, अंतर तृप्ति की, तो फिर वो आत्मतृप्ति की तरफ आएगा, अंतर्मुखी यात्रा के लिए आएगा। समय तो वही है। अब जैसी प्राथमिकता होती है वैसा ही सब आदमी अपना समय लगाता है। किसमें कितना समय लगाना, बाहर के संसार में समय लगाना या अंदर की खोज में समय लगाना। जो जिन्हें, जिनके लिए संसार की प्राथमिकता है वो संसार के लिए भाग दौड़ कर रहे हैं, वो उनके लिए कहते हैं परमात्मा के लिए, ध्यान के लिए समय नहीं है। और जो अंतर की तृप्ति में है, अंतर की यात्रा में है, उनको संसार के लिए समय नहीं है। वो कहते हैं इतना समय तो हमने बर्बाद कर दिया, अब और ना करें। और ये संसार से मिलेगा क्या? कितना धन चाहिए, कितना कौन सा पद चाहिए, किससे किसी धन से आजकल कोई तृप्त हुआ, कोई पद से कोई तृप्त हुआ? शरीर की जरूरतें तो बहुत सीमित हैं। शरीर को रोटी कितनी चाहिए, कपड़ा कितना चाहिए, रहने की जगह कितनी, शरीर की जरूरतें बहुत सीमित हैं। उसके लिए आदमी को 24 घंटे भाग दौड़ की जरूरत नहीं है। शरीर की जरूरतों को अगर लिया जाए कि आदमी शरीर की जरूरतों के लिए कपड़ा, भोजन, वस्त्र, आवास, कपड़ा, रोटी, मकान, अगर यही हमारी जरूरत है तो इनके लिए इतना समय लगाने की जरूरत नहीं है। लेकिन यही मात्र नहीं है, हमारा लोभ भी बीच में आएगा, मोह भी बीच में आएगा, क्योंकि जो मिलता वो कम लगता, और ज्यादा, और ज्यादा, और ज्यादा, और बड़ा पद, और ज्यादा प्रतिष्ठा, और ज्यादा धन, तो अब और ज्यादा की फिर कोई सीमा नहीं है, और ज्यादा की कोई सीमा नहीं, धन की कोई सीमा नहीं जब आदमी कह सके बस, और पद की कोई सीमा नहीं है जहां आदमी कह सके बस।
मैंने कितने लोगों को देखा जब कुर्सियों की दौड़ की कोई कोई सीमा नहीं, आगे से आगे कुर्सी उन्हें दिख जाती, आगे से आगे कुर्सी दिख जाती। और ऐसे व्यक्तियों की पीड़ा भी देखो, जब वो कुर्सी से हटा दिए जाते हैं, कुर्सी छिन जाती है, तो उनकी पीड़ा देखो। कितनों को हार्ट अटैक हो जाता है, कितनों के बीपी बढ़ जाते हैं, कितनों की रात की नींद खो जाती है। सोचो कितने लोगों की, जिनकी कुर्सियाँ छिन जाती है, उनकी रात की नींद खराब हो जाती है, उनके बीपी बढ़ने लगते हैं, उन्हें चार बीमारियाँ घेर लेती हैं। अब जो मिला है वो छिनेगा, जो धन मिला है वो भी किसी दिन छिनेगा, यहाँ छिन जाए या मौत के बाद छिन जाए। कभी कभी यही कुर्सियाँ तो यहीं छिन जाती हैं, धन भी छिन सकता, तो फिर वो पीड़ा कितनी होती है। तो भगवान कहते हैं लेकिन ऐसा मोह आदमी के अंदर पैदा हो जाता है कि जो मिला उनको दौड़ लगते है। सुख इन्हीं में है, सुख तो धन में ही है, सुख तो पद में ही है, सुख तो प्रतिष्ठा में भी है, सुख तो बाहर ही है, बाहर ही है। और ज्यादा ते, और ज्यादा दौड़ो, और तेजी से दौड़ो, पहुँच जाओगे, और ज्यादा तेजी से दौड़ो। आदमी उस मोह से मुक्त नहीं हो पाता, उस नशे से, उस मूर्छा से मुक्त नहीं हो पाता। आगे से आगे मृग तृष्णा, वही को कहते हैं मृग तृष्णा, कि वो दिखती है कि जल है, जल है, प्रति एक आभास है, एक छलावा है, एक इल्यूजन है कि है। और फिर वो व्यक्ति अकेला नहीं होता, बहुत दौड़ने वाली है, भीड़ है, दौड़ने वालों की भीड़ है। तो ये भी है कि अगर इसमें सुख ना होता तो यह भीड़ क्यों है? एक व्यक्ति से भूल हो सकती है, सभी से भूल नहीं हो रही है। पद के लिए देखो तो भीड़ है, पैसे के लिए देखो तो भीड़ है, कितनी भीड़, कितनी स्पर्धा। और हर व्यक्ति को ऐसा, जो मेरे पास है उसमें नहीं है, जो दूसरों के पास है उसमें है, जो दूसरों के पास है उसमें है। आज तक कोई व्यक्ति नहीं मिला होगा जो ये कहे कि धन पाके मैं तृप्त हो गया और परमात्मा को धन्यवाद दे, प्रभु बस अब नहीं, अब नहीं चाहिए, बहुत हो गया, अब नहीं। एक उदाहरण नहीं मिलेगा। पद पाके किसी ने कह दिया प्रभु बस मिल गया, अब और नहीं, अब आगे की कुर्सी नहीं, अब आगे कोई और पद नहीं, अब कोई और मांग नहीं। जिस जिसने संसार में दौड़ा, संसार की मांग की, उनकी मांग को कभी भी विराम नहीं आया, उनकी मांग में कभी पूर्ण विराम नहीं आया।
बांग आगे से आगे आगे से आगे जारी रहती है, दौड़ आगे से आगे जारी रहती है। भगवान कहते हैं एक ऐसा मोह है कि इस मोह से व्यक्ति मुक्त नहीं हो पाता। इन द्वंद्वों के, द्वंद्वों रूप मोह से संपूर्ण प्राणी उसी अज्ञान में, उसी संसार में भटकते रहते, दौड़ते रहते, अभी नहीं मिला आगे मिलेगा, इतने में नहीं मिला और ज़्यादा में मिलेगा, और ज़्यादा, और ज़्यादा। एक उदाहरण नहीं, कोई कहते हैं हर आदमी को लगता कि मैं नहीं दूसरा सुखी है। धन वाले को देखो, पद वाले को देखो, उनके इशारे दूसरे की तरफ, वो सुखी है। और उससे पूछो वो भी दौड़ रहा है, वो कह रहा वो और किसी और को आगे देख रहा, वो सुखी है। और जिसे वो सुखी कह रहा वो भी दौड़ रहा, वो किसी और को कह रहा है। सिकंदर ने सारी दुनिया जीत ली, सिकंदर ने सारी जो दुनिया जीत ली, लेकिन फिर भी सुख ना मिला, फिर भी सुख ना मिला। और सिकंदर के बारे में कहते हैं कि जब वो वापस लौट रहा था तो बीमार पड़ गया, बीमार पड़ गया। तो उससे अपने माँ को देखने की इच्छा थी कि मैं अपने माँ के दर्शन कर सकूँ, अब अपने अंतिम समय में अपने माँ को देख सकूँ। और अपनी माँ तक पहुँचने के लिए, उस यात्रा को पूरी करने के लिए उसको 24 घंटे लग, लगना था। 24 घंटे में वो दूरी तय करके जहाँ उसकी माँ थी वहाँ पहुँच सकता था। लेकिन डॉक्टर कह रहे 24 घंटे भी तुम्हारा बचना संभव नहीं है। सिकंदर ने कहा मैं अपना आधा राज, जितना मैंने ये सारी दुनिया जीती है, सारी दुनिया जो हमने जीती है, आधा राज हम दे देंगे, मुझे मेरी माँ तक मिला पहुँच जा, पहुँचा दो, मुझे मेरी माँ से मिल लेने दो, आधी दुनिया तुम्हें दे देंगे, 24 घंटे का समय हमें कैसे भी दिला दो, 24 घंटे मुझे मौत से बचा लो, आधी आधा राज्य दे देंगे। डॉक्टर ने कहा कोई उपाय नहीं, कोई उपाय नहीं। सिकंदर कहता हम पूरा राज दे देंगे, जो सारी दुनिया हमने जीती है सारा राज दे देंगे, सारी दुनिया का राज दे देंगे, मुझे मेरी माँ से मिला दो, मुझे मेरी माँ से मिला दो, अपनी माँ के दर्शन कर लो अंतिम अंतिम समय में। डॉक्टर कहते 24 घंटे तो बहुत होते हैं, मैं तुम्हें 24 मिनट भी नहीं दे सकता। 24 घंटे तो बहुत होते हैं, मैं तुम्हें 24 मिनट की भी गारंटी नहीं दे सकता, भले तुम पूरा दुनिया का राज दे दो, सारा राज दे दो, तब भी 24 घंटे भी नहीं दिए जा सकते हैं। अब सोचो, सिकंदर ने सारी दुनिया जीत के क्या पाया? कुछ पाया? कुछ साथ में गया?
चौबीस, वो कहता सारी दुनिया जिसके लिए सारी ज़िंदगी लगा दी, सारी उम्र लगा दी, सारा समय लगा दिया, जिस दुनिया को जीतने के लिए सारी सारा समय, सारी श्वास, सारी शक्ति लगा दी इस दुनिया को जीतने के लिए। अब वो सारी दुनिया दे के भी एक श्वास मिलने को तैयार नहीं है। सारी दुनिया दे के भी, सारी दुनिया का राज दे के भी एक सांस का नहीं समय मिल सकता। चौबीस मिनट का समय भी नहीं मिल सकता। सोचो, क्या पाया? इस दौड़ में सिकंदर ने क्या पाया? वो दुनिया को हाथ दिखा के गया, खाली हाथ के, खाली जा रहे, खाली जा रहे, कुछ लेके ना गए। हम सबकी यही स्थिति है, हम दौड़ते हैं दौड़ते हैं, अंत में हिसाब लगते पाया क्या? कोई अंतर तृप्ति आई, अंतर संतोष आया, अंतर शांति आई, कुछ पाया क्या? वही अशांति, वही दुख, वही पीड़ा, वही अभाव, सारा का सारा जो शुरू में था वही आज भी है। रोग वैसे के वैसे ही है। स्वास्थ्य का कोई सुख ना जाना, सुख, स्वास्थ्य का कोई स्वाद ना लिया, रोग वैसे के वैसे ही है। और बल्कि वैसे नहीं है, रोग और बढ़ गए। इसलिए तो हर व्यक्ति कहता है मेरा बचपन का समय बहुत अच्छा था। हर व्यक्ति यही कहेगा मेरा बचपन का समय बहुत अच्छा था, वो गोल्डन टाइम था, गोल्डन पीरियड ऑफ लाइफ, वो गोल्डन था, स्वर्ण समय था। अब सोचो, अगर बचपन स्वर्ण था तो अब तो और अच्छा होना चाहिए, इतनी भाग दौड़ श्रम करने के बाद और अच्छा होना चाहिए। उल्टे हुए क्या और जीवन अमृत नहीं मिला, जीवन और विषाक्त हो गया, जीवन और दुख से भर गया, अशांति से भर गया, तनाव से भर गया। कारण एक ही है, कारण वही एक है कि हम अज्ञानता बस बाहर की दौड़ में दौड़े, अज्ञानता बस बाहर सुख खोजा, धन में सोका खोजा, पद में खोजा, संसार में खोजा, व्यक्ति और वस्तु, बाहर बाहर सुख खोजा, अपने अंदर नहीं खोजा, अपने अंदर नहीं खोजा। और जब तक अप, जिन्होंने अपने अंदर खोजा, जिन्होंने खोजा, वो नानक ने खोजा, कबीर ने खोजा, रविदास ने खोजा, जिन्होंने खोजा, मीरा ने खोजा, जिन्होंने खोजा अपने अंदर खोजा, बुद्ध महावीर, जिन्होंने खोजा अपने अंदर खोजा, वो पा गए, वो तृप्त होके गए, वो तृप्त हो गए, वो सब कुछ छोड़ के नहीं गए, सब कुछ लेके गए। बाहर की दुनिया तो छूटी, लेकिन अंतर का परमात्मा उनके साथ गए। अंतर की निधि, अंतर का आध्यात्मिक एक स्पिरिचुअल वेल्थ, आध्यात्मिक संपदा उनके साथ गई। अंदर से तृप्त गए, शांत गए, स्वस्थ गए, संतुष्ट गए।
देखो, हम लोग कभी खेती करते हैं तो खेती में क्या करते हैं? खेत में बीज डालने से पहले खेत को हम ठीक से संभालते हैं कि उसमें जो घास पात है वो निकाल दें। अगर वो खेत की तैयारी नहीं की, घास पात नहीं निकाला और उस बीज डाल दिए तो खेत की जो शक्ति थी, भोजन था, उर्वरकता थी, फर्टिलिटी थी, वो घास ले लेंगे और फ़सल अच्छी नहीं आती। इसलिए फ़सल को अच्छा करने के लिए पहले घास पात निकालें। आध्यात्मिक हमारी उन्नति हो तो जो ये घास पात के बीज है, संसार की कामना, संसार की मांग, संसार की चाह, इच्छा, द्वेष, भय, आसक्ति, अहंकार, इनसे मुक्त हो। जब तक ये खरपतवार नहीं जाएँगे, ये घास पात की जड़ें नहीं अंदर से निकलेंगी तो हमारी स्थिति कोई बनने वाली नहीं है। भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति और ज़्यादा दुखों की तरफ़ बढ़ता जाएगा। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं, एषां त्वन्तगतं पापं जनानां पुण्यकर्मणां ते द्वन्द्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रता। भगवान कहते परंतु निष्काम भाव निष्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले, निष्काम भाव से श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, राग द्वेष जने द्वंद्व रूप मोह से मुक्त, दृढ़ निश्चयी भक्त, दृढ़ व्रता, दृढ़ निश्चयी व्यक्त भक्त मुझको सब प्रकार से भजते हैं। मुझको सब प्रकार से भगवान कहते हैं, भजते हैं। भगवान को, जो भगवान को कौन भजते हैं? तो पहली बात करें, निष्काम भाव, कामना मुक्त हैं और श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करने वाले हैं। कामना मुक्त हैं, श्रेष्ठ कर्मों का आचरण करते हैं। जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, अब पाप किनका नष्ट हो गया है? पाप का कारण क्या है? पाप का कारण है हमारा अहंकार। पाप का कारण है अहंकार। और हमारा अहंकार क्या है कि हम ये शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाएँ हैं। शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाएँ हैं तो शरीर, मन, बुद्धि, इंद्रियाओं को संसार से सुविधा मिलती है, सुख मिलता है। आँख रूप देखना चाहे, आँख को रूप में सुख है, जीभ को स्वाद में सुख है, कान को संगीत में सुख है, त्वचा को कोमल स्पर्श में सुख है।
तो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ बहिर्मुखी हैं, विषयों में उनको सुख मिल रहा है। और जब विषयों में सुख मिल रहा है तो अब वो विषय हमें चाहिए, वो विषय हमें चाहिए। आंख के लिए रूप चाहिए, जीभ को स्वाद चाहिए, कान को संगीत चाहिए, त्वचा को स्पर्श, अब वो चाहिए हमें और कैसे भी चाहिए, एन can प्रकार कैसे भी, पाप से पुण्य से कैसे भी चाहिए। तो जब तक हम शरीर के स्तर पर जी रहे हैं, शरीर के साथ हमारा तादात्म्य है, शरीर के साथ हमारा अध्यास है, आसक्ति है, तो संसार के विषयों की, वस्तुओं की मांग उठेगी। और जब विषयों वस्तुओं की मांग उठेगी तो देखो मैंने जैसे कहा ना, एक आदमी की आवश्यकताओं की सीमा है, ये लोभ की कोई सीमा नहीं है। आवश्यकता की तो एक सीमा है। भोजन कितना चाहिए एक सीमा है, कपड़ा कितना चाहिए एक सीमा है, रहने की जगह कितनी चाहिए एक सीमा है, लेकिन लोभ की कोई सीमा नहीं। ये दौड़ जो है वो आवश्यकता के लिए नहीं है, दौड़ जो हो रही वो लोभ की, लोभ की पूर्ति, लोभ की पूर्ति, और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा, क्योंकि जो मिला, जो धन मिला, जो पद मिला, जो प्रतिष्ठा मिला, जो सुख मिला, जो मिला है वो पर्याप्त नहीं है, उससे तृप्ति नहीं आई, भूख मिटी नहीं अभी तक। आज तक धन से किसी की भूख नहीं मिटती है, पद से किसी की भूख नहीं मिटती है। शरीर की भूख मिट जाएगी लेकिन मन की भूख नहीं मिटती है। शरीर की भूख तो मिट जाती है, लेकिन जो मन की भूख है, धन की, पद की, प्रतिष्ठा, जो मन की भूख है उसकी कोई सीमा नहीं है। क्योंकि आज मात्र शरीर नहीं है, पशु तृप्त हो जाते हैं, पशु तृप्त हो जाते हैं और फिर जो जो भोजन चाहिए भोजन करके विश्राम करते हैं। पशु की जरूरतें शरीर तक की हैं, लेकिन मनुष्य मनुष्य है, इसमें मन की प्रधानता है। तो शरीर की जरूरतों के साथ साथ, शरीर की भूख के साथ साथ मन की जरूरत है, मन की भूख, और मन की भूख की कोई सीमा नहीं है। सदा अतृप्त रहेगा आदमी, सदा अतृप्त। धन से कभी तृप्त नहीं होगा, पद प्रतिष्ठा से कभी तृप्त नहीं होगा। और ज्यादा चाहिए, और ज्यादा चाहिए, और जब और ज्यादा चाहिए, कोई सीमा है नहीं, तो दौड़ रहा आदमी, और सारी दुनिया दौड़ रही है, एक नहीं दौड़ा, सारी दुनिया दौड़ रही है। वस्तुएं सीमित हैं, लेकिन व्यक्तियों की इच्छाओं की कोई सीमा नहीं है। जो वस्तुएं हैं वो सीमित है, साधन संसाधन सीमित है, लेकिन व्यक्तियों की जो इच्छाएं हैं वो असीम हैं। अब सोचो, संसार तो बहुत सीमित है, धन सीमित है, ज़मीन सीमित है, धन सीमित है, ज़मीन सीमित है, संसार के संसाधन सीमित है, लेकिन व्यक्ति की इच्छा है। सारी दुनिया, संत कहते हैं सारी दुनिया की दौलत, सारे दुनिया की दौलत एक आदमी को दे दो तब भी आदमी बस नहीं कहेगा। सारी दुनिया की दौलत एक व्यक्ति को दे दो तब भी व्यक्ति बस नहीं कहेगा, बस अब मैं तृप्त हो गया। कितनी कथाएँ आती है कि जिन्होंने सारी दुनिया को जीत लिया, विश्व विजयी हो गए, चक्रवर्ती सम्राट हो गए, उनकी मांग आगे हो गई, स्वर्ग का राज्य भी मिलना चाहिए मुझे, ब्रह्मलोक का राज भी मिलना चाहिए, तीनों लोकों पर मेरी विजय होनी चाहिए। सच कितनी उदाहरण ऐसे कि तीनों लोकों पर मेरी विजय हो, यानी लोभ की कोई सीमा नहीं है, लोभ की कोई जरूरतों की सीमा है, शरीर की जरूरतों की सीमा है, लेकिन मन के लोभ की कोई सीमा नहीं है। सारी दुनिया की दौलत एक व्यक्ति को दे दो तब भी व्यक्ति बस नहीं कहेगा कि बस अब नहीं चाहिए, मिल गया, तृप्त हो गया, कोई तृप्ति नहीं आनी। और फिर यहाँ तो छह अरब लोग आज हैं दुनिया में, एक आदमी की तृप्ति सारी दुनिया के संसाधनों से नहीं हो सकती है, एक आदमी की, और छह अरब लोग हैं। अब सोचो छह अरब लोगों की सीमा, जो मांग है वो असीम है, सबकी असीम मांग है। एक आदमी की तृप्ति नहीं हो सकती सारी दुनिया की दौलत से, तो छह अरब लोगों की अब मांग तृप्ति कैसे हो? इसलिए आपाधापी है कि कैसे भी भाई एन के प्रकार हत्याएँ करना पड़े, चोरी करने पड़े, डाके डालने पड़े, अपराध करने पड़े, धन मिले, प्रतिष्ठा मिले, पर पद मिले। अब देखो पद की दौड़ में क्या क्या नहीं हो रहा सारी दुनिया में, और धन की दौड़ में क्या क्या नहीं हो रहा सारी दुनिया में। ये तमाम जो अपराध है, पाप है, भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति जो निष्काम हुआ है वो पाप मुक्त हो जाता, जो कामना मुक्त हुआ वो पाप मुक्त होता। और जब तक कामना है तो पाप होंगे। कामना है क्योंकि मैं, ये अहंकार है, मैं शरीर के साथ हमारा जोड़ है, शरीर के साथ तादात्म्य है, और शरीर मन बुद्धि इंद्रियाओं के साथ हमारा तादात्म्य है, तो शरीर मन बुद्धि इंद्रियाओं के साथ संसार चाहिए, तो उस संसार में व्यक्ति फिर पाप करेगा। उसके पाप का कारण उसकी चाह, उसकी मांग, उसका अहंकार, उसका शरीर के साथ तादात्म्य। जब व्यक्ति शरीर का तादात्म्य टूटता कि मैं शरीर नहीं, मैं इंद्रियाएँ नहीं, मन नहीं, मैं इससे अलग चैतन्य हूं, आत्म तत्व हूं। जब अपने को तत्व से जानता है कि मैं आत्म तत्व हूं, मैं जीवन तत्व हूं, मैं चैतन्य हूं, तो चेतन की कोई मांग नहीं है।
चेतन की कोई कामना नहीं है। ये सारी की सारी कामना संसार की कामना, संसार की ज़रूरत है शरीर को। आत्मा को संसार की कोई ज़रूरत नहीं है। आत्मा को संसार संसार की ज़रूरत है शरीर को, मन को। तो भगवान जिस व्यक्ति अंतर्मुखी होता, कामना मुक्त होता, चाह मुक्त होता, पाप उससे फिर कैसे होंगे? फिर उससे पाप भी नहीं होते। फिर जो होगा वो पुण्य होगा, जो होगा वो परोपकार होगा। जब व्यक्ति अपने में तृप्त है, अपने में तृप्त हम कब होंगे? आत्म तृप्त कब होंगे? जब आत्मा से जुड़ेंगे। विषय तृप्त आज तक कोई नहीं हुआ, वस्तु तृप्त आज कोई, आज तक कोई नहीं हुआ। कोई व्यक्ति विषय वस्तुओं से तृप्त नहीं हुआ है। जब भी कोई तृप्त हुआ तो आत्म तृप्त हुआ है। बाहर तृप्ति जिसने खोजी वो भटक गया, जिसने अपने अंदर खोजी, अपनी आत्मा से जुड़ा तो आत्म तृप्त हुआ। और जब आत्म तृप्त हुआ तो उससे पाप तो होंगे नहीं, क्योंकि उससे उसकी बाहर की कोई जरूरत नहीं, उसकी कोई मांग नहीं है। और ऐसा व्यक्ति जिसकी बाहर की मांग नहीं, चाह नहीं, अब उससे जो होंगे पाप कर्म नहीं होंगे, पुण्य कर्म होंगे, पुण्य कर्म होंगे, क्योंकि उसके अंदर जो आत्मा से जुड़ा, तो आत्मा मन से जुड़ा होता तो मन में काम होता, क्रोध होता, लोभ होता, मोह होता। ये मन की जो कोवा कुर्वास दुर्वासनाएँ हैं, ये मन से प्रकट होती हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये मन से पैदा हुआ। और जब व्यक्ति मन से मुक्त हुआ, आत्मा से युक्त हुआ, मन से मुक्त और आत्मा से युक्त, आत्मा से जुड़ा, तो उसके अंदर करुणा और प्रेम, फिर दुर्वासना नहीं होती, सुवासना होती है, सुगंध होती है। और वो उसकी आत्मा की सुगंधी क्या है? करुणा और प्रेम। और जब करुणा और प्रेम उसके अंदर से फूटती है तो परोपकार करना चाहेगा, लोक मंगल करना चाहेगा, सबका हित करना चाहेगा। क्योंकि जब वो खुद आत्म तृप्त है तो अब वो तृप्त है, जो अंदर से खुद तृप्त है वो दूसरों को कुछ दे सकता है। जो अतृप्त है वो दूसरों से मांगेगा, चाहेगा। असल में दे, देने का दे वही सकता है जो आत्म तृप्त हो, जो अंदर से तृप्त हो। भिखारी भिखारी को क्या देगा? जो खुद मांग रहा वो दूसरों को क्या देगा? जो आत्म तृप्त हुआ, जो अंदर से सहनसा हुआ, अंदर से तृप्त हुआ है, अब वो कुछ दे पाएगा।
तो जो भी उससे होंगे ऐसे व्यक्ति से जो आत्मतृप्त है, आत्मज्ञानी है, कामना मुक्त है, निष्काम है, उसके जीवन में करुणा और प्रेम इतनी आ गई है कि वो पुण्य के काम ही करेंगे। और वो फूल खिल गया। अब जब फूल खिल गया तो उससे सुगंधी बिखरेगी, सुगंधी बिखरेगी। वो सुगंधी उसके क्रियाकलाप में हो, व्यवहार में हो, वाणी में हो, कैसे भी, वो वाणी से भी सबको शुभ शुभेच्छा करेगा, वाणी से सभी की शुभेच्छा करेगा। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया। हे परमात्मा, सब सुखी हो, सब स्वस्थ हो, सबका मंगल हो। अंतर मन से भी सबकी शुभेच्छा करेगा और अपने क्रियाकलाप व्यवहार में भी, शरीर से भी वही पुण्य के कर्म करेगा जिससे दूसरों का सर्व मंगल हो, सब सुखी हो। सर्व मंगल के लिए काम करेगा, सबको सुखी करने का काम करेगा। भगवान कहते ऐसा व्यक्ति इसके श्रेष्ठ कर्मों के आचरण से जिन पुरुषों का पाप नष्ट हो गया है, अब वो राग द्वेष जन्य द्वंद्व से मुक्त हो गए। राग द्वेष संसार के थे, राग द्वेष संसार के थे। धन चाहिए, पद चाहिए, प्रति सुख चाहिए, दुख नहीं चाहिए, मान चाहिए, अपमान नहीं चाहिए, लाभ चाहिए, हान नहीं चाहिए, जय चाहिए, पराजय नहीं चाहिए। तो जो संसार की मांग था तो राग द्वेष था, अब संसार की कोई मांग ही नहीं है। राग भी छूटा और द्वेष भी छूटा, पूरा का पूरा सिक्का छूट गया, क्योंकि एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। कभी भी आप चाहे एक सिक्का छोड़ना चाहे वो नहीं छूट सकता। आप कहें राग छोड़ दे द्वेष और द्वेष साथ में रखें, या द्वेष छोड़ दे राग साथ में रखें, ऐसा नहीं। जब भी छूटेगा तो दोनों, राग के साथ द्वेष भी छूटेगा, मान के साथ अपमान भी छूटेगा, लाभ के साथ हानि भी छूटेगा, संयोग के साथ जब छूटेगा तो दोनों, जितने द्वंद्व हैं दोनों छूटेंगे। तो ऐसा व्यक्ति द्वंद्वातीत हो जाता है। भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति द्वंद्वातीत हो जाता है। और जो द्वंद्वातीत हो जाता है, भगवान कहते हैं द्वंद्व मोह से मुक्त हो जाए, दृढ़ निश्चय। द्वंद्वातीत हो जाता है वो दृढ़ निश्चयी भक्त, दृढ़ व्रता, उसका दृढ़ निश्चय आ जाता। और दृढ़ निश्चय का अर्थ ये नहीं है कि दृढ़ निश्चय वो मन के स्तर से दृढ़ निश्चय हो गया, संकल्प उसका मजबूत, ऐसा नहीं। संकल्प मात्र मन के स्तर से नहीं है, अनुभव से हुआ, अनुभव से हुआ।
अंदर से जब तृप्त हुआ, आत्म तृप्त हुआ तो संसार की मांग छूट गई। अंदर का सुख पाया तो बाहर से सुख की खोज खत्म हो गई। अंदर से वो इतना जुड़ गया, तृप्त हो गया, अंदर की उसने जो संपदा पाई है तो बाहर की संपदा का कोई उसे मूल्य नहीं रहा। जिसके हाथ में हीरा आ गया, उसके हाथ से पत्थर गिर गए। जिसके हाथ में हीरा आया, उसके हाथ से पत्थर गिर गए। उसे गिराने नहीं पड़े, गिर गए, छूट गए। वृक्ष में नए पत्ते आते तो पुराने झड़ जाते, झाड़ने नहीं पड़ते, हटाने, नए पत्ते आए तो पुराने झड़ जाते, गिर जाते। भगवान कहते हैं अब वो जड़ से जुड़ गया, उसकी संस आत्मतृप्ति की जो जड़ है वो अंदर से है। जो बाहर खोज रहे थे, पत्ते पत्तों पे पानी फेंक रहे थे, पत्ते पत्तों को सींच रहे थे, डालों को सींच रहे थे, लेकिन जड़ सूख रही थी। ऐसा जो आत्मज्ञानी है, वो अंतर्मुखी, जो आत्मज्ञानी अंतर्मुखी है, उसने जड़ को सींचना शुरू किया, जड़ में पानी डालना शुरू किया। और जब जड़ में अं-, जड़ अंदर है, संसार बाहर है, तो बाहर से करुणा और प्रेम के, के नाम से उसके शुभ कर्म, पुण्य कर्म के रूप में वो बाहर प्रकट होंगे। अंदर की तृप्ति, अंदर का शोक, अंदर की शांति, अंदर का संतोष बाहर जब प्रकट होगा तो करुणा और प्रेम जो बाहर प्रकट होगा तो सेवा के रूप में, पुण्य कर्मों के रूप में। भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति दृढ़ निश्चय वाला, उसके अंदर दृढ़ निश्चय आ जाता, क्योंकि उसने देख लिया, अब कोई, कोई संदेह नहीं है। उसने ऐसे ही बात साफ हो गई, कोई संदेह, संदेह तो होता तो दृढ़ निश्चय नहीं होता, संदेह नहीं है। उसने स्वाद ले लिया, अनुभव में आ गया। परमात्मा उसके लिए शास्त्र का विषय नहीं है, अनुभव में आ गया। परमात्मा उसके लिए शब्द नहीं है, परमात्मा को उसने स्वाद ले लिया। जिस व्यक्ति ने परमात्मा का स्वाद लिया, परमात्मा जिसके अनुभव में आया है, परमात्मा के साथ जो जुड़ गया है, दृढ़ निश्चय हो गया, उसका निश्चय दृढ़ हो गया। अब वो कैसी भी प्रतिकूल परिस्थिति उसे डिगा ना पाएगी, कोई भी प्रतिकूलता उसे डिगा ना पाएगी, कोई भी संदेह उसके अंदर संदेह नहीं बना पाएगी, कोई भी प्रतिकूलता संदेह खड़ा ना कर पाएगी। देखो, हमने जब आंख हमारे पास है और आंख से हम देख रहे हैं रोशनी है, आंख से हम देख रहे हैं ये रोशनी है, और हम अंधों के बीच में चले जाएँ, और अंधों के बीच में चले जाएँ, हज़ार अंधे वहाँ हैं और सब अंधे इनकार कर रहे हैं रोशनी को, सभी अंधे इनकार कर रहे हैं रोशनी को। हज़ार अंधे हैं, हज़ारों अंधे रोशनी को इनकार कर रहे हैं कि रोशनी जैसी कोई चीज़ है ही नहीं, प्रकाश जैसी कोई चीज़ है ही नहीं, सब अंधे इनकार कर रहे हैं रोशनी को। तो सोचो, आँख वाले का क्या विश्वास डिगेगा? उसका विश्वास डिगेगा कि सब अंधे कह रहे रोशनी नहीं है, बहुमत इनका है, मेजॉरिटी इनकी है, इनकी संख्या ज़्यादा है, और ये कह रहे रोशनी जैसी कोई चीज़ नहीं है, तो इसके मन में संदेह आएगा जिसके पास आँख है। सोचो, सारी दुनिया कहे क्या रोशनी नहीं है, प्रकाश नहीं है, तब भी उसका अनुभव है। वो कह रहा हमें दिख रहा है, हमें दिख रहा है, तुम्हें नहीं दिख रहा है, ये दुर्भाग्य है तुम्हारा कि तुम्हें नहीं दिख रहा है। तुम रोशनी को स्वीकार करो, तुम्हें आंख चाहिए। रोशनी को स्वीकार करने के लिए आंख चाहिए और वो तुम्हारे पास नहीं है। ये तुम्हारा दुर्भाग्य। जिस व्यक्ति का अनुभव में आया परमात्मा, आत्मरति हुआ है, आत्मतृप्त हुआ है, परमात्मा से युक्त हुआ है, उसके अंदर दृढ़ निश्चय आ गया, आ गया। क्यों? अब उसे, उसके निश्चय को कोई डग, कितना ही डग, डगमगाना चाहे, डग, डगाने चाहे, वो डगेगा नहीं, डिगेगा नहीं। वो दृढ़ हो गया, अडिग हो गया, क्योंकि उसका अनुभव हो बता रहा है। तो भगवान कहते हैं ऐसा दृढ़ निश्चयी भक्त मुझको सब प्रकार से भजते। वो भगवान से ही पूरी तरह से जुड़ गया, बूंद बूंद नारी सागर हो गई। अहंकार मुक्त हुआ तो परमात्मा से युक्त हुआ, अहंकार से मुक्त हुआ तो परमात्मा से युक्त हुआ, जुड़ गया, और परमात्मा में एक रूप हो गया, एक रस हो गया। अब भक्त और भगवान दो नहीं रहे, एक ही रह गया, आत्मतृप्त हो गया। भगवान से पूरी तरह भगवान कहते हैं सब प्रकार से मुझको भजते हैं, यानी परमात्मा से एक हो गए वो। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं जरा मरण मोक्षाय ममाश्रित्य यतन्ति ये ते ब्रह्म तद्विदु कृष्ण मध्यात्म कर्म चाखिलम। भगवान कहते हैं जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे पुरुष उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को तथा संपूर्ण कर्म को जानते हैं। जो मेरे शरण होकर जरा मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं, वे पुरुष उस ब्रह्म को, संपूर्ण अध्यात्म को तथा संपूर्ण कर्म को जानते हैं।
देखो, भगवान कहते हैं, जो मेरे शरण होकर जरा और मरण से छूटने के लिए यत्न करते हैं। अब जरा और मरण किसके लिए है? ज्ञानी के लिए ना कोई जरा है, ना कोई मरण है। जब जन्म ही नहीं है, ज्ञानी का जन्म ही नहीं है, तो बुढ़ापा मौत कहाँ से आएगी? जरा मरण वही है जो अज्ञानी है, जो शरीर के साथ तादाद में है, जो शरीर के साथ जुड़े हैं, तो शरीर का जन्म है, शरीर की मृत्यु है, शरीर में बीमारी है, बुढ़ापा है, शरीर में है सब। शरीर में जन्म, मृत्यु, जरा, व्याधि शरीर के साथ है। लेकिन जो ज्ञानी शरीर के तादाद में मुक्त हो गया, आत्म चेतना के साथ जुड़ गया, आत्मा के साथ जुड़ गया, आत्मरति हुआ, आत्मतृप्ति हुआ, आत्म आत्मयुक्ता हुआ, आत्मयुक्त हो गया, उसके लिए कहाँ जन जन जन्म, कहाँ मरण, कहाँ जरा, उसके लिए कोई जरा नहीं, कोई मरण नहीं। शरीर का धर्म है, वो होता रहेगा, लेकिन उसकी कोई तादाद नहीं है, उसकी कोई आसक्ति नहीं है। ना उसे इनकार कर रहा है, ना स्वीकार कर रहा, ना उसको बुलाना चाहता, ना भगाना। जो है शरीर का अपना धर्म है, वो ठीक है। शरीर को भूख लगती है, भोजन दे देता, शरीर को थकता है, विश्राम ले लेता, गर्मी सर्दी लगती कपड़े, लेकिन शरीर के साथ तादाद नहीं है। जितना ज्यादा दुख का कारण शरीर नहीं, दुख का कारण है शरीर के साथ तादात्म्य। दुख का कारण है शरीर के साथ तादात्म्य। जब शरीर के साथ तादात्म्य है तो मैं बूढ़ा हो रहा, मैं बीमार हूं, मेरी मौत भी होगी। तो जब तक मैं शरीर से जुड़ा हूं, मैं मैं बूढ़ा, तो कोई बूढ़ा नहीं होना चाहता, मैं बीमार नहीं होना चाहता और मैं मरना भी नहीं चाहता। अब जब न कोई व्यक्ति कितना ही ना चाहे कि नहीं मरना चाहता, तो क्या मौत को टाला जा सकता? मौत को टाला जा सकता क्या? सोचो। तो भगवान कहते हैं, लेकिन जो भगवान की शरण में चले गए, जो भगवान की शरणागति हो गई, वो इन सबसे मुक्त हो गए। वो कहते हैं, मैं तो तेरी रजा में राजी, मेरी कोई मांग नहीं, मेरी कोई चाह नहीं। जीसस क्राइस्ट के बारे में कहते हैं, जब उन्हें सूली पर चढ़ाया गया तो उनके मुंह से शिकायत आई। जीसस क्राइस्ट को सूली पर चढ़ाया गया, शिकायत आई कि प्रभु मुझे और सूली, मुझे और सूली, कैसा है तेरा न्याय? मैंने ऐसा कोई कर्म नहीं किया कि मुझे और सूली मिले, कैसा है तेरा न्याय? परमात्मा पर अविश्वास हुआ, परमात्मा पर अश्रद्धा हुई।
लेकिन एक क्षण जैसे ही परमात्मा पर अश्रद्धा हुई, परमात्मा से शिकायत हुई कि मुझे और सूली, कहते हैं दूसरी ही क्षण उनके अंतर से आत्मज्ञान जगा, अंतर ज्योति जगी, अंतर ज्योति जगी और कहा नहीं नहीं प्रभु माफ करना, नहीं नहीं प्रभु मुझे क्षमा करना, तेरी इच्छा पूरी हो, thy will be done, thy will be done, तेरी इच्छा पूरी हो, तू कुछ बुरा नहीं कर रहा, तू कुछ अनर्थ नहीं कर रहा, जो कर रहा है वही मेरे हित में। अब ये जो जीसस थे अब क्राइस्ट हो गए, मसीहा हो गए, पैगंबर हो गए। अगर जीसस शिकायत में मरे होते तो जीसस ही मरियम के बेटे जीसस ही रहते, वो पैगंबर ना बनते, परमात्मा के साथ युक्त ना होते, परमात्मा ना के साथ जुड़ते ना, अगर शिकायत। लेकिन शिकायत समर्पण में बदल गई, शिकायत शरणागति में बदल गई और कहा प्रभु तेरी इच्छा पूरी हो, दाई will be done, तेरी इच्छा पूरी हो। परमात्मा की शरणागति, तेरी इच्छा पूरी, मेरी नहीं, मेरी कोई मांग नहीं, मेरी कोई चाह नहीं, मेरी कोई अपेक्षा नहीं, तेरी इच्छा पूरी हो, मैं तेरी रजा में राजी हूँ। भगवान बुद्ध का एक शिष्य धर्म प्रचार के लिए जा रहा, तो भगवान बुद्ध ने पूछा तू कहाँ जाएगा? तो उसने वो ये क्षेत्र बताया कि उस एरिया में हम जाएंगे धर्म प्रचार के लिए। भगवान बुद्ध ने कहा तू उस जगह जाएगा धर्म प्रचार के लिए? वहां के लोग तो बड़े नास्तिक हैं, उन्हें संत महात्मा में कोई श्रद्धा नहीं है, वो तो तेरा अपमान करेंगे, तुझे गालियां निकालेंगे, तो तेरी क्या मन की अवस्था होगी जब तुझे वो गाली निकालेंगे? तो जब कहा तेरी क्या मन की अवस्था होगी जब वो तुझे गालियां निकालेंगे, तेरा अपमान करेंगे, तो शिष्य ने कहा उनकी बड़ी कृपा होगी, उनकी बड़ी कृपा होगी, वो बड़े अच्छे भले लोग होंगे कि सिर्फ गाली दे के ही छोड़ देंगे। सिर्फ गाली ही दी, कोई मारपीट तो नहीं की, अपमान ही किया। अपमान कौन सा छूता, अपमान से कौन से घाव होते, कौन से कांटे हैं। गालियां दी, गालियां कौन सी छिदती हैं। वो बड़े भले लोग होंगे जो सिर्फ गाली दे के ही छोड़ देंगे, मारपीट नहीं करेंगे। भगवान बुद्ध ने कहा लेकिन ये भी तो हो सकता है, ये भी हो सकता है कि मुझे गाली के साथ साथ तेरी मारपीट भी कर दे, ये भी तो हो सकता है कि तेरी मारपीट भी कर दे, फिर तेरे मन में क्या भाव आएगा, कौन क्या प्रतिक्रिया होगी?
बुद्ध के उस शिष्य ने कहा, वो बड़े भले लोग होंगे, थोड़ी मारपीट ही की, कम से कम हाथ पैर तो नहीं तोड़ेंगे। थोड़ी मारपीट ही किया, कम से कम हाथ पैर तो नहीं तोड़े, बड़े भले लोग होंगे वो। कोई मेरे मन में उनके प्रति कोई क्रोध नहीं आएगा, द्वेष नहीं आएगा। भगवान बुद्ध ने कहा, लेकिन ऐसा भी हो सकता वो तुझे इतना मारे इतना मारे कि तेरे हाथ पैर ही टूट जाए, हाथ पैर ही टूट जाए, फिर तेरे मन में क्या प्रतिक्रिया होगी, क्या भाव आएगा? उस शिष्य ने कहा, फिर भी मैं यही कहेंगे वो भले लोग होंगे, भले लोग होंगे, हाथ पैर ही तोड़े, कम से कम जान तो ना ली, कम से कम मौत तो ना दी, जान से ही तो ना मारा, फिर भी हम कहेंगे वो भले लोग होंगे। बुद्ध ने कहा, फिर अंतिम प्रश्न एक और, बुद्ध ने कहा फिर एक और अंतिम प्रश्न अब कि अगर वो ऐसा ही तुझे मार, इतना ही मारे कि तेरी मौत ही हो जाए, इतना मारे तेरी मौत ही हो जाए, तो तेरे मन में क्या भाव जगेगा? उस शिष्य ने कहा, आप और पूछते हो, मैं फिर भी यही कहेंगे वो बड़े भले लोग होंगे कि कम से कम उन्होंने इस आवागमन से मुझे मुक्त कर दिया। वो बड़े भले लोग होंगे, संसार के भव बंधन से उन्होंने मुक्त कर दिया, आवागमन से मुक्त कर दिया। कहने का अर्थ, ऐसा व्यक्ति किसी भी परिस्थिति में अपने अंदर क्रोध पैदा ना करेगा, द्वेष पैदा ना करेगा, वैर पैदा ना करेगा। वो परमात्मा के प्रति ऐसी शरणागति में है कि उसकी रजा में राजी है। वो कहते मेरी अलग कोई सत्ता नहीं है, मैं तो उसकी रजा में राजी हूँ, मेरा अपना कुछ नहीं है, सब कुछ उसका है। सुख भी वही दे रहा, दुख भी वही दे रहा, मान भी वही, अपमान भी, लाभ हान सब उसका प्रसाद है, सब उसका प्रसाद है। दवा कड़वी हो या मीठी हो, हम दोनों से निरोग होते हैं। कड़वी हो वो भी हमें निरोग करती है और मीठी है वो भी निरोग करती है। और कभी कड़वी मीठी दवा काम नहीं कर पाती है तो ऑपरेशन और इंजेक्शन भी वही स्वास्थ्य लाभ देंगे, रोग से मुक्त करेंगे। क्योंकि जीवन में जो आ रहा है, अनुकूलता, जब व्यक्ति अनुकूलता और प्रतिकूलता की मांग करता है तो दुख और सुख खड़े होते हैं। अनुकूलता और प्रतिकूलता की अगर मांग है, अनुकूलता चाहिए, प्रतिकूलता नहीं चाहिए, तो दुख सुख खड़े होंगे। जिस व्यक्ति की ना अनुकूलता की मांग है, ना प्रतिकूलता को इनकार कर रहा है, न दिन की मांग न रात को इनकार कर रहा, न सुख की मांग न दुख को इनकार कर रहा, न मान का मांग न अपमान को इनकार कर रहा, जिसकी कोई मांग ही नहीं है, सब मांगों से मुक्त हो गया, परमात्मा का शरणागत हो गया, शरण में आ गया, वो कहते हैं वो तो तेरी रजा में राजी, मेरी तो कोई मांग नहीं। अब जो है वो परमात्मा का प्रसाद है, जैसे एक डॉक्टर को हम स्वीकार कर लेते हैं कड़वी और मीठी दवा में, ऐसे ही सोचो। और एक डॉक्टर से तो भूल चूक भी हो सकती है, परमात्मा से कहीं भल भूल चूक होती है। परमात्मा से कोई भूल, और परमात्मा से हमारा हित, परम हितैषी होगा कौन? इसलिए परमात्मा जो दे रहा हो, चाहे मान, अपमान, लाभ, हान, संयोग, वियोग, सुख, दुख, सब कुछ परमात्मा का का प्रसाद है। सब कुछ परमात्मा का प्रसाद है। ऐसा शरण में हो गया, वो जरा मरण से छूट के भय से मुक्त हो गया। उसके लिए न अब जन्म है, न कोई मृत्यु है। शरीर जब तक रहे रहे, जब जाना हो तो चला जाए। वो भगवान कहते ऐसा व्यक्ति जरा मरण के दुख से मुक्त हो जाता है, ब्रह्म को, अध्यात्म को, तो संपूर्ण कर्म को जानते हुए। वो फिर वो जो व्यक्ति जरा मरण से मुक्त कौन होते है, जो शरीर के तादाद से मुक्त होता, शरीर के अध्यास में मुक्त होता है। ऐसे व्यक्ति जब शरीर से तादाद में टूटता है तो आत्मा के साथ तादाद बनता है। शरीर का तादाद में टूटा तो आत्मा के साथ तादाद में बना, शरीर से हटा तो आत्मा से जुड़ा, शरीर से मुक्त हुआ तो आत्मा से युक्त हुआ। और जो व्यक्ति आत्मा से युक्त हुआ है, भगवान कहते हैं वो व्यक्ति ब्रह्म से युक्त हुआ। जो अपनी आत्मा से युक्त हुआ वो परमात्मा से युक्त हुआ। जिस दिन बूंद ने समझ लिया कि मैं जल हूं, जिस दिन बूंद ने समझ लिया कि मैं जल हूं, तो सारा सागर जल ही तो है, सारा सागर जल ही तो है। वो सागर और बूंद एक रूप हो गई, सागर और बूंद एक रूप हो गई, तत्वता जान लिया, अध्यात्म संपूर्ण कर्मों को जानते हैं। ऐसा व्यक्ति जो सागर ही हो गया, अब सागर की सारी लहरों को वो जानता, सारी लहरों से उसका संबंध हो गया। जो बूंद सागर बन गई, विराट बन गई, असीम बन गई, अब और विराट में जो भी क्रिया हो रही है, जो जो लहरें, तरंगें, बुलबुले जो भी आ रहे हैं, वो सब का ज्ञान उसे है, वो सबको जानता, सबका ज्ञान, क्योंकि वो विराट से जुड़ गया। क्षुद्र से मुक्त हुआ, विराट से युक्त हुआ, संसार से, शरीर से हटा, आत्मा से जुड़ा, और आत्मा से जुड़ा तो परमात्मा से जुड़ा। ऐसा व्यक्ति भगवान कहते हैं जो परमात्मा के शरण में आ गया, वो सब तरह के दुख, जरा, मृत्यु, सब तरह के दुखों से मुक्त हो गया। अगले श्लोक में भगवान कहते हैं, साधिभूतादिदैवं साति साधिभूतादिदैवं मां साधियज्ञं च मे विदु, प्रयाण काले अपि च मां ते विदु युक्त चेतसा।
भगवान कहते जो पुरुष अद्भुत, अधिदैव और अधियज्ञ के सहित सबका आत्मरूप मुझे अंत वाले, मुझे अंत वाले में, अंत वाले में भी जानते हैं, वे युक्त चित्त वाले पुरुष मुझे ही जानते हैं, अर्थात प्राप्त हो जाते हैं। युक्त चित्त वाले पुरुष मुझे ही ही जानते हैं, अर्थात मुझमें, मुझे प्राप्त हो जाते हैं। अब भगवान कह रहे हैं जो अधिभूत, अधिदैव, अधियज्ञ। अब जितने भी बाह्य जगत का संसार जो दिख रहा है, जो आँखों से दृष्टि को जो हो रहा है बाह्य जगत, सा अधिभूत, अधिदैव, जितने देवता आदि यज्ञ हैं, देवता आदि हैं, और जितने अधियज्ञ, जितने कर्म हैं, वो सबके सबका भगवान कहते हैं मुझमें अंतकाल है। सब भगवान से जुड़े हैं, सब परमात्मा से जुड़े हैं। जो समग्र रूप में परमात्मा को जानते हैं, समग्र रूप में परमात्मा को जानते हैं। सारे देखो जिसने सागर को जाना है, अब सागर में जो जो है, अब सागर में जो जो है, लहरें हैं तो सागर है, अब तरंगे हैं तो सागर है, अब सागर पे कहीं पानी के बुलबुले हैं वो भी सागर है। जिसने सागर को जाना है उसने सागर के सतह पर जो क्रियाएँ हो रही हैं सबको जान लिया। इसलिए भगवान कहते हैं जो परम, जिसने परमात्मा से जो जुड़ा है और फिर वो परमात्मा को जाना तो परमात्मा की सारी क्रिया, अधिभूत हो, अधिदैवम हो, अधियज्ञ हो, सभी क्रियाएँ सब में परमात्मा ही दिख रहा है। सभी प्राणियों में परमात्मा दिख रहा है, सभी देवताओं में कोई परमात्मा दिख रहा है, सभी तरह के यज्ञ आदि कर्मों में भी वही परमात्मा दिख रहा है। एक ही, एक ही के अनेक तेरे रूप अनेक तू एक ही है। एक परमात्मा का ही सारा खेल है, वो एक को ही देख, संपूर्ण को देख रहा। सोचो, देखो हम किसी व्यक्ति को देखते हैं, एक आदमी को हमने सुंदर देखा, एक व्यक्ति को सुंदरता जो दिखती है उसकी संपूर्णता में देखती है। सुंदरता जब दिखती है तो संपूर्णता में दिखती है, टोटलिटी में, संपूर्णता में। और अगर उसे पार्ट्स में तोड़ो तो सुंदरता खो जाएगी, तो उसकी सुंदरता खो जाएगी। एक व्यक्ति को कहते हैं कि तुम बहुत सुंदर हो, तुम्हारी आंख बहुत सुंदर है, और उसके सामने वो आंख निकाल के रख दो तो सुंदर लगेगी। जो आदमी कह रहा था तुम्हारी आंख बहुत सुंदर है, उसके सामने आंख निकाल के रख दो उसे सुंदर लगेगी।
जो कह रहा था तुम्हारा चेहरा बहुत सुंदर है, गला काट के रख दो उसको सुंदर लगेगा। जो कह रहे थे तुम्हारे हाथ बहुत सुंदर है, हाथ काट के उसके सामने रख दो सुंदर लगेगा। ये सुंदरता तभी सुंदरता है जब तक वो पूर्णता में है, टोटलिटी में है, संपूर्णता में है। अलग अलग तोड़ना शुरू कर दो सुंदरता खो जाएगी। एक फूल सुंदर है, अब फूल सुंदर है लेकिन कि उसको कोई रसायन शास्त्री हो और कहे कि इसको तोड़ना शुरू करे, तोड़ना शुरू करे कि इसमें ये ये केमिकल्स है, तो वो केमिकल्स तो निकाल लेगा लेकिन सुंदरता खो जाएगी। केमिकल्स तो निकाल के दिखा देगा कि ये ये केमिकल है, लेकिन उन केमिकल्स के निकालने से सुंदरता खत्म हो जाएगी। सुंदरता नहीं, कोई ऐसी चीज निकाल के नहीं दिखाएगा जिसे कह पाए ये सुंदर है। सुंदरता अपनी संपूर्णता में है, पूर्णता में है। और जब उसे हिस्सों में, टुकड़ों में बांट देते हैं, एनालाइज करते हैं, विश्लेषण करते हैं, टुकड़ों में बांटते हैं, तो सुंदरता खो जाती है। ऐसे ही भगवान कहते हैं जो संपूर्णता में मुझे देख रहे हैं, सारी सृष्टि में मुझे देख रहे हैं, संपूर्णता में मुझे देख रहे हैं। देवता भी वही, भगवान जो पीछे देवताओं की बात कही कि जो देवताओं को भजते हैं वो देवताओं को प्राप्त होते हैं, तो भगवान कहते हैं देवता भी मैं ही हूं, अधिदैव भी मैं हूं। और देवताओं को प्रसन्न करने के लिए यज्ञ तरह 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 के यज्ञ कर्म आदि करते थे, वैदिक कर्म, भगवान कहते वो भी मैं हूं, अधिकर्म भी मैं हूं, अधिदैव में मैं हूं और अधिभूत भी मैं हूं। सारी सृष्टि भगवान का ही फैल विस्तार है। तो जब संपूर्णता में उसको देखते हैं, भगवान कहते हैं जो संपूर्णता में उसे देखते हैं, जानते हैं, वो युक्त चित्त वाले मुझे ही जानते हैं। युक्त चित्त, युक्त चित्त, जो युक्त चित्त कौन है? जो परमात्मा के साथ युक्त है। जो परमात्मा जिसने सागर के साथ युक्त हुआ, जब बूंद सागर के साथ युक्त हुई, सागर के साथ विलय हुआ, सागर के साथ जुड़ी, तो अब सागर की सारी क्रियाएं उसकी अपनी हो गई, अपनी हो गई। वो सागर की क्रियाएं देख रहा है। जो सागर को देख रहा है वो सारी क्रियाएं सागर की हो रही। जिसने परमात्मा के साथ युक्त हुआ, अब सारी क्रियाएं परमात्मा की ही है। जो जो विस्तार में हो रहा है देवताओं का घुमा फिरा के, फिर वो देवताओं को भजते हुए भी परमात्मा को भज रहा है, देवताओं का पूजन करते हुए भी परमात्मा का ही पूजन कर रहा है। किसी भी घाट पर चला जाए लेकिन वो गंगा एक ही है, गंगा एक ही, किसी भी घाट पर चला जाए।
भगवान कहते हैं जो युक्त हुआ परमात्मा के साथ उसके लिए भेद मिट जाते हैं। जो परमात्मा से युक्त हुआ उसके लिए भेद मिट जाते हैं। जो संपूर्णता में देखता है उसमें पार्ट्स जुड़ जाते हैं। जो संपूर्णता में देखता है उसमें पार्ट्स जुड़ जाते हैं। जो परमात्मा को जानता है उसके साथ अधिभूत, अधिदैव, अधियज्ञ सब भगवान कहते हैं उससे जुड़ जाते हैं, अलग अलग नहीं। तो भगवान कहते हैं ऐसा व्यक्ति जो मेरे साथ युक्त हुआ, युक्त चेतसा, युक्त चेतसा, वो मुझे ही जानते हैं और मुझको ही प्राप्त होते हैं। ये तो खाली देवता तो भगवान कहते हैं एक माध्यम था, ये घाट थे गंगा तक जाने के लिए। घाट अनेक हैं, गंगा एक है। देवी देवता ये तमाम अनेक हैं, लेकिन परमात्मा एक है। उस परमात्मा को किसी भी देवी के घाट से, किसी भी देवता के घाट से चले जाओ, किसी भी कर्म से, वो एक ही मिलेगा। और जो देख रहे हैं कि वो सब में एक ही है, सब में एक ही है, असल में भगवान कहते वही जानते हैं, वो मुझे जानते हैं। सोना एक है, आभूषण अनेक है। सोना एक है, आभूषण अनेक है। अब वो आभूषण का नाम रूप नहीं देख रहे, वो एक सोना को देख रहे हैं। जो ज्ञानी है एक सोना देख रहा है। विद्युत ऊर्जा एक है, लेकिन उसके फ़ंक्शन अलग अलग है। विद्युत ऊर्जा तो एक है, लेकिन उनके उपयोग अलग अलग है। रोशनी चाहिए तो बल्ब जला लेते, हवा चाहिए तो पंखा चला लेते, सर्दी लग रही हो तो हीटर चला लेते। लेकिन ये समझ के साथ कि सभी उपकरणों में, सभी उपकरण अनेक हैं, लेकिन सभी उपकरणों के पीछे विद्युत ऊर्जा एक ही है, इलेक्ट्रिक एनर्जी एक ही है। ऐसे ही सभी देवताओं का अधिभूत, अधिदैव, अधियज्ञ सबके पीछे परमात्मा की ऊर्जा एक ही, परमात्मा की शक्ति एक ही, परमात्मा एक ही है। एक ही परमात्मा के अनेक अनेक ये अंग हैं, अंग प्रत्यंग हैं। परमात्मा को समग्रता में लो तो परमात्मा एक है। तो भगवान कहते हैं जो मुझे इस तरीके से, जो मेरे से जुड़ते हैं, युक्त चेतसा हो जाते हैं, भगवान कहते हैं फिर अंत वो मुझे ही प्राप्त हो जाते हैं। जो मुझे जानते हैं वो भगवान को प्राप्त हो जाते हैं। आज हम इसको यहीं विराम देते हैं। आज ये Bhagavad Gita का सातवां अध्याय पूरा हुआ। ओम तत्सत इति श्रीमद् श्रीमद् Bhagavad गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायां योगशास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन संवादे ज्ञान विज्ञान योगो नाम सप्तमो अध्याय। तो भगवान कहती है सातवां अध्याय समाप्त हुआ। कल अष्टम आठवां अध्याय पे हम बात करेंगे। तो मेरा सभी को प्रणाम। हरिओम।